हम Hindi sahitya में ritikal का इतिहास पढ़ रहे थे। आज हम पढ़ेंगे ritikal के पतन के कारण, ठीक है, कि किस किन कारणों से ritikal का पतन हो गया था। जिसमें पहला कारण इस प्रकार है, काव्य में लोक मंगल की भावना का भाव था। मतलब जो काव्य इस काल में लिखे गए उनमें लोक मंगल की, लोक अर्थात संसार के मंगल की भावना का भाव था। दूसरा है चमत्कार, अतिशयता, पांडित्यपूर्ण शब्दों का प्रयोग। मतलब लोगों ने चमत्कार पर, चमत्कार जैसे कि मतलब कोई ईश्वरीय कोई चमत्कार हो गया, या अतिशयता, अधिक किसी बात को अधिक बढ़ा चढ़ा कर कहना, इस तरह के शब्दों का प्रयोग ज़्यादा था, ठीक। नंबर तीन, अत्यधिक रसिकता व श्रृंगारिकता। काव्य में अधिक रस था और श्रृंगार का अत्यधिक वर्णन था, जिस कारण से ritikal का पतन हो गया, ठीक है। अब रीतिकालीन काव्य की विशेषताएं देखिए, तो ritikal काव्य की प्रमुख विशेषताएं हैं। पहली है लक्षण ग्रंथों की रचना, दूसरी कवि व आचार्य बनने की प्रवृत्ति, नंबर तीन श्रृंगारिकता, नंबर चार नायिका भेद निरूपण। तो यहाँ से प्रश्न आया हुआ भी है कि नायिका भेद निरूपण किस काल की विशेषता है, तो ये ritikal की विशेषता है। नंबर पाँच शक्ति वैराग्य की भावना, नंबर छः कला पक्ष की प्रधानता, नंबर सात वीर रस की कविता, ठीक है। तो ये सात विशेषताएं थी ritikal की। अब आती है रीतिकालीन काव्य की शिल्पगत विशेषताएं, ठीक है। शिल्पगत मतलब जिसमें भाषा आदि का प्रयोग किया गया हो। पहली है सतसई परंपरा का पुनरुद्धार। नंबर दो श्रुति मधुर एवं कोमलकांत पदावली से युक्त ब्रजभाषा का प्रयोग किया गया है इसमें।